जो पहला प्रश्न बनेगा, भारत में प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट था। प्रश्न पूछेगा भारत में प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? बंगाल गजट। इसको नोट करिएगा, बंगाल गजट था, जिसे 1780 में, जिसे कब? 1780 में, अंडरलाइन करिएगा, 1780 में जेम्स अंगस्टम हिक्की ने प्रकाशित किया। तो ये भी पूछेगा, डेट भी पूछेगा, पहला समाचार पत्र बंगाल गजट किसने प्रकाशित किया? जेम्स अंगस्टम हिक्की। तो सब आप इतना याद रखिएगा, अंगस्टम हिक्की कब? 1780 में। भारत में राजा राम मोहन राय ने राष्ट्रीय प्रेस की स्थापना की। संवाद कौमुदी, चंद्रिका और मिरातुल अखबार का प्रकाशन किया। तो इसमें सब दो याद रखिएगा जरूर, संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार किसके द्वारा प्रकाशन किया गया? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया। इन्हें भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। मिरातुल अखबार फारसी भाषा का पहला समाचार पत्र था। तो प्रश्न पूछ लेता है कभी कभी कि किस भाषा में प्रकाशित हुआ था। बम्बई समाचार गुजराती भाषा का प्रथम अखबार था। हिंदी में प्रकाशित होने वाला प्रथम अखबार, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आप नोट करिएगा। हिंदी में प्रकाशित होने वाला प्रथम अखबार 1826 में कानपुर से जुगल किशोर द्वारा संपादित उदंड मार्तंड था। नाम क्या था? उदंड मार्तंड था। किसके द्वारा किया गया था? किशोर द्वारा, उदंड मार्तंड। कब? 1826 में। हिंदी में प्रकाशित प्रथम अखबार, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ लिख रहा है, क्रिस्टोदास पाल जो हिंदू हिंदू पैट्रियाट के संरक्षक थे, उन्हें भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार कहा जाता है। तो सीधा प्रश्न पूछेगा कि भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार किसे कहा जाता है? क्रिस्टोदास पाल को, क्रिस्टोदास पाल को। नेक्स्ट है, बंगाली भाषा का पहला समाचार पत्र दिग्दर्शन। बंगाली भाषा का पूछेगा पहला समाचार पत्र दिग्दर्शन। तो जो हम आपको बता रहे हैं आप उसको नोट जरूर करिएगा। देखिए यहाँ भी आप लिखिएगा, तिलक ने अंग्रेजी में मराठा एवं मराठी में केसरी का प्रकाशन किया। तो सीधा प्रश्न पूछेगा मराठा और केसरी किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? बाल गंगाधर तिलक। तो ये प्रश्न हम आपको कराएंगे आगे। तो जो हम आपको बता रहे हैं उसे आप नोट करते जाइएगा और इसको आप नोट कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसको हम कल यानी नेक्स्ट वीडियो में रिवीजन के लिए लगा देंगे, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा। चार्ल्स मेटकॉफ को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है। चार्ल्स मेटकॉफ को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है। 5 स्टार इसको लगाइए, द मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रेस नियंत्रण अधिनियम, तो ये सब आप खुद से पढ़ लीजिएगा, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दिया जाएगा। देखिए जो इंपॉर्टेंट है उसको देखिए, बंगाल गजट संस्थापक कौन था? जेम्स अंगस्टम हिक्की। कब प्रकाशित हुआ? 1780 में। संवाद कौमुदी राजा राम मोहन राय जी के द्वारा। नेक्स्ट है, देखिए यहाँ इंडियन मिरर मोस्ट इंपोर्टेंट किनके द्वारा प्रकाशित किया गया? देवेंद्र नाथ टैगोर और मोहन घोष के द्वारा। दोनों अगर ऑप्शन में रहेगा तो आंसर दोनों होगा, या कोई ऑप्शन में रहेगा एक तो कोई एक आंसर होगा। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, इंडियन मिरर। नेक्स्ट है देखिए केसरी और मराठा मोस्ट इंपोर्टेंट किसके द्वारा? तिलक जी के द्वारा, बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा किया गया केसरी और Maratha most important. The Hindu B Raghavachari, आप इसको याद भी कर सकते हैं, नहीं भी याद कर सकते। Bengali Surendranath Banerjee most important. Young India Gandhi ji के द्वारा, नवजीवन और हरिजन किनके द्वारा शुरू किया गया? गांधी जी के द्वारा प्रकाशित किया गया। क्या क्या? तो young India, Navjivan, Harijan most important है। बंग दर्शन बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा। इंडियन ओपिनियन गांधी जी के द्वारा। गांधी जी के द्वारा चार मोस्ट इंपोर्टेंट है जो समाचार पत्र प्रकाशित किए गए, Indian Opinion, Harijan, Navjivan, Young India. Vande Mataram Aurobindo Ghosh. तो अगर समाचार पत्र पूछेगा कि वंदे मातरम किसके द्वारा प्रकाशित किए गए, बीपीएससी में पूछा गया प्रश्न है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इसलिए बन जाता है क्योंकि वंदे मातरम जब भी आता है तो हम लोग किसका मतलब किसको आंसर करते हैं? वंदे मातरम पूछा जाएगा तो बंकिम चंद्र चटर्जी कर देते हैं, इसलिए आप गलती नहीं करिए। प्रश्न पूछेगा कि वंदे मातरम समाचार पत्र किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? अरविंद घोष, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। युगांतर वीरेंद्र घोष और भूपेंद्र घोष, स्टार लगा लीजिए सब। ये सब जो प्रश्न आपको बता रहे हैं मोस्ट इंपोर्टेंट, इतना ही प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट है Ghadar, Lala Hardayal. Bombay Chronicle most important Firoz Shah Mehta के द्वारा। New India Annie Besant, Commonweal भी पूछता है एनी बेसेंट। ये हो गया आपका Hindu Times, Search Light most important Sachchidanand Sinha ji के द्वारा। कौन सा? सर्च लाइट। और नेशनल हेराल्ड जवाहरलाल नेहरू। तो इतना प्रश्न है जो बनेगा, आपसे पूछा जाएगा, तो आप इसको नोट कर लीजिए। देखिए वंदे मातरम में भी ऑप्शन दे सकता है हरदयाल और श्यामजी वर्मा, लेकिन अरविंद घोष अगर तीनों ऑप्शन देगा तो ऑप्शन में तीनों आंसर हो जाएगा। देखिए वंदे मातरम या हरदयाल श्यामजी वर्मा, वंदे मातरम अरविंद घोष, तो अगर तीनों ऑप्शन तो ऑप्शन में तीनों आंसर होगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था जो आपको हम करा दिए। अब प्रश्न। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे चैनल पे। चैनल पे पहली बार आए तो वीडियो को पूरा आप जरूर देखें और इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से जाकर ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या आपको टेलीग्राम चैनल पे जाकर सर्च करना है study link पीडीएफ, वहां से भी जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी वर्तमान में एग्जाम होता है उसका ऑफिशियल पेपर आपको वहाँ प्रोवाइड किया जाता है। तो अभी तक टेलीग्राम चैनल से जाकर ज्वाइन नहीं हुए तो जाकर ज्वाइन हो जाइएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। किसी भी एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। पृथ्वी की धुरी क्रांतिवृत्त के तल पर डॉट के कोण पर आनत होता है। आनत मतलब झुके होते हैं।
यह दो तरह से प्रश्न पूछेगा, एक पूछेगा अक्षीय झुकाव, पृथ्वी का अक्षीय झुकाव कितना डिग्री है, और एक पूछेगा पृथ्वी का कक्षीय झुकाव। तो दोनों जो कंफ्यूजन है उसको हम लोग दूर कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी है तो पृथ्वी में कितने रेखा होते हैं? तीन, मतलब एक काल्पनिक रेखा। ये सब जो रेखा है ये दिखाई आपको नहीं देगा, ये सब काल्पनिक रेखा। कर्क रेखा हो गया, विषुवत रेखा हो गया, मकर रेखा हो गया, इसी को हम लोग भूमध्य रेखा भी बोलते हैं, विषुवत रेखा को, इसको बोलते हैं जीरो डिग्री, और ये आपका साढ़े तेईस डिग्री होगा, और ये भी आपका साढ़े तेईस डिग्री होगा। तो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा ये जो साढ़े तेईस डिग्री होगा, देखिए इसमें कंफ्यूजन अगर आप करिए तो हम इस आपको एक रैप में बताते हैं। मान लीजिए पृथ्वी है, ये हो गया दो भागों में बट गया, ये हो गया आपका उत्तरी गोलार्ध और ये आपका हो गया दक्षिणी गोलार्ध। यहाँ पे वो मान लीजिए कि कर्क रेखा और ये हो गया मकर रेखा, ये जीरो डिग्री लाइन है, ये क्या है जीरो डिग्री लाइन, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश और ये साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। तो आपसे प्रश्न ये पूछेगा, यहाँ समझिए, प्रश्न ये पूछेगा ये क्या हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध और ये क्या हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध, ये क्या हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध। यहाँ पे हम क्लियर करके लिख दे रहे हैं, देखिए यहाँ ये हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, और ये जो लाइन होगा साढ़े तेईस डिग्री ये लाइन, और ये जो लाइन होगा जीरो डिग्री। तो आपसे प्रश्न पूछेगा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या कहते हैं। साढ़े तेईस डिग्री, प्रश्नों को आराम से पढ़िएगा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या कहते हैं। उत्तरी अक्षांश यानी इसके बारे में बात कर रहा है, तो क्या बोलेंगे कर्क रेखा। यही प्रश्न पूछेगा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को क्या बोलते हैं, मकर रेखा। आपसे प्रश्न ये भी पूछ, ये पूछा नहीं जाएगा, मतलब आपके माइंड में ये आ सकता है कि साढ़े तेईस डिग्री क्यों होता है, तेईस डिग्री क्यों नहीं होता, चौबीस डिग्री क्यों नहीं होता। तो क्योंकि जो पृथ्वी है साढ़े तेईस डिग्री क्या है झुका हुआ है, इसलिए हम लोग साढ़े तेईस डिग्री लेते हैं। तो ये प्रश्न आपसे पूछा नहीं जाएगा, तो आपको विधाता नहीं बनना, एग्जाम क्रैक करना, एग्जाम क्वालिफाई करना। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को क्या बोलते हैं, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। साथ में बोलिए, जब तक आप साथ में नहीं बोलिएगा तो याद आपको नहीं होगा। बोलिए आपसे हम मेरे साथ बोलिए, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को क्या बोलते हैं, मकर रेखा। और वही प्रश्न पूछेगा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या बोलते हैं, कर्क रेखा। उत्तरी मतलब ऊपर वाला, तो ऊपर क्या होता है कर्क रेखा और नीचे मकर रेखा, बीच में क्या होता है विषुवत रेखा, इसी को बोलते हैं भूमध्य रेखा। और यह इंग्लिश में कभी कभी लिख देता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और एक होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो जब अगर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लिखेगा यानी कैंसर तो छोटा लिखाएगा और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी बड़ा लिखाएगा। तो जब मकर लिखेगा और कर्क लिखेगा तो कर्क छोटा लिखाएगा, तो यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा को बोलते हैं और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मकर रेखा को बोलते हैं। इस तरह से आपको याद रखना। एक प्रश्न तो यहाँ हो गया, यहाँ से आपको जो बता रहे हैं पंद्रह से बीस प्रश्न आपका क्लियर आज हो जाएगा। एक प्रश्न और पूछेगा कि मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? लिम्पोपे। कौन सी नदी? लिम्पोपे नदी। यहाँ पे लिख लीजिएगा लिम, लिम्पोपे नदी। और ये लिम्पोपे नदी कहाँ बहती है? तो अफ्रीका में, ये भी नोट कर लीजिएगा। और विषुवत रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो कांगो नदी। कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है कांगो नदी। और कर्क रेखा को माही नदी, जो कहाँ बहती है? भारत में। और बाकी जो दो नदी है कहाँ बहती है? द अफ्रीका महादेश में, अफ्रीका महादेश में। तो इतना प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, आप जरूर याद रखिएगा। ये तो हो गया। अब आया प्रश्न बनेगा कि कक्षीय झुकाव और अक्षीय झुकाव, पृथ्वी का कक्षीय झुकाव कितना और पृथ्वी का अक्षीय झुकाव कितना। तो पृथ्वी का अक्षीय झुकाव पूछेगा तो साढ़े तेईस डिग्री। अगर आप एक याद रहेगा तो एक का आंसर ऑलरेडी आप कर लीजिए, क्योंकि देखिए यहाँ से जो यहाँ होता है पूरा नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो अगर अक्षीय झुकाव साढ़े तेईस डिग्री होगा तो आप अक्षीय झुकाव निकाल लीजिए, क्योंकि ये नब्बे में से अगर आप साढ़े तेईस घटाइएगा तो कितना आएगा? साढ़े छियासठ डिग्री। तो इसमें ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना, कोई एक आपको याद रखना, पृथ्वी का अक्षीय झुकाव, पृथ्वी का अक्षीय झुकाव तो साढ़े तेईस डिग्री, और पृथ्वी का कक्षीय झुकाव कितना होगा? साढ़े छियासठ डिग्री। तो अगर आप कंफ्यूजन करते हैं तो अगर आप लिखिएगा अक्षीय, पृथ्वी का अक्षीय, तो अक्षीय लिखेगा तो कुछ आ से स्टार्ट होगा, तो अब तेईस लिखेगा तो देखिए छियासठ और तेईस लिखेगा तो किसमें आ की तरह आएगा? तो तेईस में, देखिए इस तरह से। तो अक्षीय झुकाव क्या हो जाएगा? साढ़े तेईस डिग्री। और जब आप अक्षीय झुकाव निकाल लीजिएगा तो साढ़े नब्बे में से घटा लीजिएगा साढ़े तेईस, तो क्या बचेगा? छियासठ डिग्री। मतलब दो ही में कंफ्यूजन हो सकता है, दो में, एक साढ़े तेईस और साढ़े छियासठ। पृथ्वी का अक्षीय झुकाव साढ़े तेईस डिग्री, पृथ्वी का कक्षीय झुकाव साढ़े छियासठ डिग्री। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज जो कंफ्यूजन था आपका ये दूर हो गया होगा। अब प्रश्न पे चलते हैं कि प्रश्न क्या कह रहा है। अभी जो हम आपको बताएं, यहाँ से जो भी प्रश्न बताएं उसको आप जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। पृथ्वी की धुरी क्रांति वृत्त के तल पर डॉट के कोण पर आनत है, क्रांति वृत्त के तल पे। देखिए यहाँ पे प्रश्न यहाँ पे बनेगा यानी तल पूछ रहा, तल पे पूछ रहा है, इस पे, ये समतल है ना, इस पे प्रश्न पूछ रहा है। तो तल पे भी कभी कभी इस तरह से लिखेगा पृथ्वी का कक्षीय समतल, तो कितना डिग्री झुका हुआ। या अगर आपको ये भी याद है तो हम आपको देखिए बता रहे हैं, दो ही ऑप्शन में आंसर हो ही सकता है, या तो साढ़े तेईस डिग्री या साढ़े छियासठ डिग्री, ठीक है। तो अक्षीय झुकाव तो आ लिखेगा तो तीन की तरह होगा, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं करेगा। तो उसके बाद एक बचा कक्षीय, मतलब दो में कंफ्यूजन होगा तो दोनों को हम आपको कंफ्यूजन बता दिए किस तरह से हो सकता है। तो आप मिला लीजिए अक्षीय झुकाव यानी साढ़े तेईस डिग्री, फिर बचेगा साढ़े छियासठ यानी कक्षीय झुकाव हो जाएगा। तो यहाँ अगर आप ऑप्शन देखिएगा तो साढ़े तेईस डिग्री दिया नहीं गया, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगर आपको सिर्फ इतना ज्ञान है कि साढ़े तेईस डिग्री और साढ़े छियासठ डिग्री ही होता है तो आप इसका आंसर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वर्ष 2019 का तंबाकू नियंत्रण पुरस्कार भारत के किस राज्य के स्वास्थ्य विभाग को दिया गया था, यानी दिया था। तो करेंट का प्रश्न है, तो इसको आपको याद नहीं करना, सिर्फ आंसर जान जाइए। हाँ, यहाँ से प्रश्न पूछेगा डब्ल्यू एच ओ, तो डब्ल्यू एच ओ का स्थापना कब हुआ? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। मुख्यालय कहाँ? जिनेवा, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। मोस्ट इंपोर्टेंट है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और जिनेवा में बहुत जो मुख्यालय है, मैक्सिमम जिनेवा आपको आंसर करना है, अगर आपको याद नहीं रहेगा तो ये तू का। और सात अप्रैल को क्या माना जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस। क्यों? क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन का स्थापना कब हुआ? डब्ल्यू एच ओ का सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, इसलिए हम लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाते हैं? सात अप्रैल को। मुख्यालय कहाँ? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू टी ओ का भी मुख्यालय कहाँ? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। I L O का मुख्यालय कहाँ? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जिसको हम बोलते हैं। और डब्ल्यू टी ओ में दो है तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं करेगा, या तो ऑप्शन ही एक ही देगा या तो मेंशन कर देगा। एक होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, और वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन इसका जो मुख्यालय है मैड्रिड स्पेन में। यानी विश्व व्यापार संगठन का पूछेगा तो मुख्यालय कहाँ होगा? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। विश्व पर्यटन संगठन का मुख्यालय पूछेगा तो मैड्रिड, मैड्रिड स्पेन में होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। भारत का पहला प्रमुख समाचार पत्र बंगाल गजट किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो अगर आप वीडियो को शुरू में देखें तो क्योंकि शुरू में आपको रिवीजन में इसका लगाया गया था, तो इसका आंसर आप कर लीजिएगा। कब किया गया था? सत्रह सौ अस्सी में। या आप पिछला वाले वीडियो देखेंगे तो इसमें आपको पूरा जितना भी समाचार पत्र था सारा आपको करा दिया गया। सत्रह सौ अस्सी में। नाम क्या था? बंगाल गजट। भारत का पहला समाचार पत्र है बंगाल गजट। किसने शुरू किया? James Angstrom Hicky. James Hicky, Angstrom आप याद भी रख सकते हैं, जेम्स अमस्ट, देखिए जेम्स अंगस्टम हिक्की।
Hicky, James Angstrom Hicky. तो आप जेम्स हिक्की याद रखिए या सिर्फ हिक्की याद रखिए। कब शुरू किया? 1780 में। इसका राइट आंसर क्या था? ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पे दिया भी गया, भारत में प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट था जिसे 1780 में जेम्स अंगस्टम हिक्की ने प्रकाशित किया। इसको आप याद रखो, इसमें यहाँ सब दो याद रखिएगा। शुरू में आपको रिवीजन में लगाया गया था तो आप जरूर वीडियो को देखिएगा शुरू से, तो यह सारा कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा, करा दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। इनमें से किस देश ने भारत को वर्ष 1975 में अपना पहला कृत्रिम उपग्रह प्रक्षेपित करके करने के लिए सहायता प्रदान की थी? तो उन्नीस अप्रैल, उन्नीस अप्रैल 1975 को भारत का पहला उपग्रह, नाम क्या था? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट कब प्रक्षेपित किया गया? 7 अप्रैल 1975 को। पहला उपग्रह आर्यभट्ट कहाँ से प्रक्षेपित किया? सोवियत संघ, रूस से। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। तो यहाँ से 3 से 4 प्रश्न बनेगा। पहला प्रश्न बनेगा भारत का पहला उपग्रह कौन सा है? आर्यभट्ट। कब प्रक्षेपित किया गया? 19 अप्रैल 1975 को। कहाँ से किया गया? सोवियत संघ से। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। Google Drive, Sky Drive and Dropbox are perfect example of, मतलब सही उदाहरण एक किसका जो दे रहा Google Drive, Sky Drive and Dropbox are perfect example of, तो इसका राइट आंसर क्या है? Cloud storage services, cloud storage service, option number A. Next प्रश्न है, what is the function of insulin in the human body. तो जैसे ही इंसुलिन का नाम आया तो आप इंसुलिन से आपको दो तीन बात याद रहेगा। क्या क्या याद रहेगा कि इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है, और मधुमेह होने का कारण है कि जो इंसुलिन है, जो भी ग्लूकोज जो शर्करा का मात्रा है उसको क्या करता है? नियंत्रण कर, नियंत्रित करता है। इंसुलिन का कमी होगा तो ग्लूकोज का मात्रा बढ़ेगा, जैसे ही ग्लूकोज का मात्रा बढ़ेगा तो मधुमेह रोग होगा। इसका कहने का मतलब इंसुलिन क्या करता है? ग्लूकोज का नियंत्रण करता है, यानी शर्करा सबका क्या करता है? नियंत्रण करता है। तो इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होगा? मधुमेह रोग होगा। सीधा प्रश्न पूछेगा। और ये स्रावित कहाँ से होता है? अग्नाशय के बीटा कोशिका से, बीटा कोशिका से, अग्नाशय के बीटा कोशिका से, अग्नाशय से, अग्नाशय के, अग्नाशय के बीटा कोशिका से, अग्नाशय के बीटा कोशिका से। देखिए यहाँ पे अग्नाशय के बीटा कोशिका से स्रावित होता है।
अग्नाशय के बीटा कोशिका से स्रावित होता है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। नियंत्रित क्या करता है, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? मधुमेह रोग, मधुमेह रोग, यहाँ पे लिख लीजिए मधुमेह रोग। तो इसका राइट आंसर का option number D, it's regulate how the body use and storage glucose and fat. ये क्या करता है? It's regulate how the body use and storage glucose and fat, fat. तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए कुछ कुछ जो प्रश्न है सिर्फ इंग्लिश में ही आया है, तो हम उसको क्या कर रहे हैं, इंग्लिश में ही करा दे रहे हैं, कोई आपको दिक्कत नहीं होगा किसी प्रकार का। अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार कितने आईआईएम भारतीय प्रबंधन संस्थान मौजूद है? ऑप्शन नंबर बी। तो करेंट का प्रश्न है तो आपको याद नहीं करना, सिर्फ क्या करना, आंसर जान जाना है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील डॉट में स्थित है। तो इनडायरेक्ट प्रश्न ने पूछा कहाँ स्थित है? चिल्का झील है, स्थित कहाँ? उड़ीसा में। उड़ीसा में कौन सा नदी है? महानदी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महानदी डेल्टा। तो इनडायरेक्ट प्रश्न पूछा है, ऑप्शन नंबर डी। तो जो इंपॉर्टेंट है उसको आप देख लीजिए। पहला नंबर तो प्रश्न पूछेगा चिल्का झील कहाँ स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। जो जो झील हम आपको बता रहे हैं उसको आप जरूर याद, यह एक प्रकार क्या है, लैगून झील है, ये भी याद रखिएगा। चिल्का झील कैसा झील है? तो लैगून झील है। देखिए यहाँ पे जो हम मैप जो लगा है, झील का जो मैप है ये सही मैप नहीं लगा हुआ, नेक्स्ट टाइम हम आपको करा देंगे, जो भी झील रहेगा उसका इंपॉर्टेंट आपको हम करा देंगे। मैप उल्टा लग गया। Which country unveiled the world first floating nuclear power station? Which country unveiled the world first floating nuclear power station, यानी पहला न्यूक्लियर पावर स्टेशन तो कौन किया? रसिया, यानी रूस, जिसको हम क्या बोलते हैं? रूस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number A. नेक्स्ट है, which of the following is not a non renewable resource. देखिए प्रश्न क्या बोला, दो तरह से इनडायरेक्ट इसमें प्रश्न बोल रहा है, बोल रहा है which of the following is not a non renewable resource, मतलब अनवीकरणीय रिसोर्स नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा अनवीकरणीय रिसोर्स नहीं है? अनवीकरणीय भी बोला और नहीं भी बोला, तो इसका कहने का मतलब अनवीकरणीय नहीं है यानी नवीकरणीय है। तो नवीकरणीय कहने का मतलब है, अनवीकरणीय का मतलब है जो सीमित है, जो बिल्कुल स्टोरेज है, और नवीकरणीय मतलब जिसका हम लोग नवीकरणीय कर सकते हैं। तो जैसे में यहाँ हो जाए लिक्विड पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी, क्या सीमित है, कभी भी समाप्त हो सकता है। न्यूट्रली न्यू न क्या neutral gas, coal, solar energy. लेकिन जो सोलर सोलर एनर्जी है ये क्या है, स्टोरेज, मतलब ये समाप्त ये भी हो सकता है, लेकिन हम लोग इसको क्या मान के चलते हैं कि ये नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, मतलब समाप्त नहीं होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शहर में वर्ष 2019 में राष्ट्रीय युवा दिवस पर स्वामी विवेकानंद की 33 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया गया? रांची, झारखंड। करेंट का प्रश्न, सीधा आपको क्या करना है, आंसर लगा देना। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी। किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद जी का जन्म दिवस मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद पहली बार विश्व धर्म सम्मेलन में कब शामिल हुए थे? अठारह सौ तिरानवे में। अठारह सौ तिरानवे में कहाँ शामिल हुए थे? शिकागो में। शिकागो कहाँ पड़ता है? अमेरिका में। तो इसको नोट कर लीजिएगा, अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म सम्मेलन में शामिल हुए थे। और राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस पूछेगा 12 अगस्त। देखिए राष्ट्रीय पूछेगा 12 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय पूछेगा 12 अगस्त। और हाथी दिवस भी कब मनाया जाता है? 12 अगस्त को। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय हाथी दिवस दोनों 12 अगस्त को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। किन के जन्म दिवस पे? स्वामी विवेकानंद जी का जन्म दिवस पे। और शिकागो में कब शामिल हुए थे? अठारह सौ तिरानवे विश्व धर्म सम्मेलन में। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी। ये सब आप याद रखिए, लेकिन ये करेंट का प्रश्न याद नहीं रखना। नेक्स्ट है, in which year was the right of children to free and compulsory education act introduce in India? तो हम आपको बताए थे कि एक बताए थे आर टी आई, एक बताए होंगे आर टी ई, एक होता राइट टू इंफॉर्मेशन यानी सूचना का अधिकार, कब आया? 2005 में। जो एक्ट था कब का था? 2005 का। एक है राइट टू एजुकेशन यानी शिक्षा का अधिकार, एक कब आया? 2009 में। लागू कब से हुआ? 2010 से। तो यानी शिक्षा का शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब का? 2009 का। लागू कब से हुआ? 2010 से। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा। अगर पूछेगा संविधान में कब इसको शामिल किया गया, मूल संविधान में जब भी प्रश्न पूछेगा शिक्षा का जो अधिकार है, या तो मूल अधिकार या मूल कर्तव्य, दोनों को कब शामिल किया गया? दोनों में छियासीवां छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में शामिल किया गया। कहाँ शामिल किया गया? मूल अधिकार में भी और मूल कर्तव्य में भी। किस संविधान संशोधन के तहत? छियासीवां संविधान संशोधन के तहत 2002 में। नेक्स्ट है, तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए 2009। Where is the nuclear fuel complex of the of India situated? प्रश्न पूछ रहा है where is the nuclear fuel complex of India situated? Situated का मतलब होता है स्थित है, यानी कहाँ स्थित है न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स? तो ये हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यूरोपीय संघ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। इनमें से किसने उन्नीस सौ बिरासी में भारत के प्रथम अंटार्कटिक अभियान का नेतृत्व किया? इनमें से किसने उन्नीस सौ बिरासी में भारत के प्रथम अंटार्कटिक अभियान का नेतृत्व किया था? नाम क्या है? Doctor S Z Kasim. तो फैक्ट प्रश्न आपको याद ही रखना पड़ेगा। Doctor A P J Abdul Kalam missile man of India के नाम से जाना जाता है, और missile women of India Tessy Thomas, rocket man of India K Sivan, tiger man of India Kailash Sankhala, bird man of India Salim Ali. Bharat सरकार का प्रमुख कार्यक्रम प्रधानमंत्री वय वंदन योजना का मुख्य एजेंडा क्या है? प्रश्न पूछ रहा भारत सरकार का प्रमुख कार्यक्रम प्रधानमंत्री वय वंदन योजना का मुख्य एजेंडा क्या है? तो मुख्य एजेंडा क्या था? वरिष्ठ नागरिकों के लिए न्यूनतम आरंभिक निवेश करने के बाद आठ प्रतिशत की गारंटीकृत वापसी पर सुनिश्चित pension. Option number D. Next प्रश्न है, देखिए, which galaxy is the nearest, which galaxy is the nearest to the Milky Way, यानी मिल्की वे के नज़दीकी कौन सा नियरेस्ट, सबसे नज़दीकी प्रश्न है, यानी सबसे नज़दीकी कौन सा, कौन सा गैलेक्सी? तो नाम क्या है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी। इसका नाम क्या है? Andromeda galaxy. Option number D. Next है, Indian constitution provision of indirect election of Rajya Sabha member was adopt from which country. प्रश्न पूछ रहा है कि India constitution provision of indirect election, मतलब अप्रत्यक्ष election of Rajya Sabha member was adopt from which country, मतलब कौन सा कंट्री से लिया गया, एडॉप्ट इसको किया गया, तो कहाँ से लिया गया है? South Africa. Option number A, और साउथ अफ्रीका से इसको लिया गया। और मूल अधिकार पूछेगा अमेरिका से, मौलिक कर्तव्य पूछेगा रूस से।
और नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड से। नेक्स्ट है, इनमें से कौन दो बार भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं? नाम क्या है? गुलजारी लाल नंदा। ये प्रश्न बहुत ज्यादा पूछा जाए तो आप इसको याद रखिएगा। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, महिला फर्स्ट महिला प्रधानमंत्री, इसको आप नोट कर लीजिए, मोरारजी देसाई। नेक्स्ट है, मुगल मुगल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान गौर, देखिए मुगल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान गैर मुस्लिम व्यक्तियों पर लगाए गए व्यक्ति कर को निर्दिष्ट करने के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता था? मुगल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान गैर मुस्लिम व्यक्तियों पर लगाए गए व्यक्ति कर को निर्दिष्ट करने के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता था? तो नाम क्या है? जजिया कर। तो ये प्रश्न आपको सुना सुना सा लग रहा होगा, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, जजिया कर। तो हम उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। और देखिए चैनल पे पहली बार आए तो आप चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से मेरा फायदा नहीं, आपके फायदे के लिए कर रहे हैं। इससे आपको फायदा क्या होगा कि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो इसका नोटिफिकेशन आप तक जाएगा और आप वीडियो को जरूर देखिएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों पास भी शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।